देखिए, स्कूल बंद करने का जो फैसला लिया गया है राज्य सरकार की ओर से, इस पर विरोध जताया जा रहा है विपक्षी दल की ओर से। अब भाजपा नेताओं का ये कहना है कि लगातार संस्थानों को बंद करने का काम कांग्रेस सरकार की ओर से किया जा रहा है। ये शर्मनाक है कि 100 के करीब स्कूलों को बंद किया जा रहा है और तीन सौ इकसठ स्कूलों को मर्ज करने का काम हो रहा है। आखिरकार ये तालाबंदी क्यों हो रही है, इस सवाल का जवाब सरकार को देना चाहिए। स्कूलों को चलाया क्यों नहीं गया? दूसरी ओर सरकार का ये कहना है कि इसमें निन्यानवे स्कूल ऐसे बंद किए जा रहे हैं जहां पर एक भी छात्र नहीं था। जब छात्र ही नहीं है तो किसे शिक्षा वहां पर प्रदान की जाएगी? और दूसरी बात, तीन सौ इकसठ स्कूल वो मर्ज किए जा रहे हैं जहां पर पांच से भी कम छात्र थे, शिक्षकों की कमी थी। अब मर्ज जब स्कूल किए जाएंगे तो एक ही स्कूल में सभी सुविधाएं देने का प्रयास होने वाला है। इसके लिए कुछ मापदंड भी तय किए गए हैं, जैसे कि ऐसा नहीं होगा कि अगर मान लीजिए एक सौ साठ, एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी बच्चे अगर एक कक्षा में हैं, प्लस वन प्लस टू में या अन्य कक्षा में, तो एक ही क्लासरूम में उन्हें भर दिया जाएगा, बल्कि यहाँ सेक्शंस डिवाइड होंगे, ए और बी सेक्शन। उसी हिसाब से ये संख्या भी डिवाइड होने वाली है। साठ छात्रों का ही एक सेक्शन रहने वाला है। और स्टाफ को भी एडजस्ट कर दिया जाएगा, छात्रों को भी दूसरे स्कूल में एडजस्ट किया जाएगा जिन्हें मर्ज किया जा रहा है। इसके अलावा जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, भवन है, किताबें हैं, लाइब्रेरी है, उन सभी को मर्ज करने की यहाँ पर बात हुई है। तो स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर कदम उठाया जा रहा है। इस पर जो भी सवाल उठाए जा रहे थे उसका जवाब लगातार सरकार की ओर से दिया जा रहा है। और आज ये दरअसल भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल की ओर से सवाल उठाया गया है कि तालाबंदी संस्थानों की क्यों हो रही है, विपक्ष इसे सहेगा नहीं, इसका विरोध करेगा। लेकिन जवाब भी देखिए पूरी तरह से यहाँ सामने आए हैं जो कि कांग्रेस सरकार की ओर से दिए गए हैं। TGT बैच वाइज भर्ती के बाद अब कमीशन का भी इंतजार होने लगा है कि आखिरकार कमीशन वाइज भर्ती कब तक हो पाएगी। ये दरअसल दो हज़ार बीस की बात है, तब से लेकर इंतजार हो रहा है कमीशन की भर्ती का। लेकिन बड़ा कारण ये था कि पहले कुछ एक मामले कोर्ट में फंसे हुए थे, लेकिन अब भर्ती एवं पदोन्नति नियमों में बदलाव कर दिया गया है। ये दरअसल पहले दो हज़ार नौ में भर्ती एवं पदोन्नति नियम बनाए गए थे, इसमें हर कैडर के लिए अलग आरएनपी रूल्स तैयार कर दिए गए थे, जिस वजह से मामले कोर्ट में लटके हुए थे। पंद्रह साल बाद अब संशोधन हो चुका है और NTT के नॉर्म्स को भी इसमें बिल्कुल फुलफिल किया जाएगा। उसके बाद ही अब ये आरएनपी रूल्स एक तरह से फाइनल हो पाए हैं, लेकिन भर्तियां नहीं हो पा रही हैं। कारण ये है कि भले ही इससे पहले पिछली सरकार ने तकरीबन नब्बे के करीब पदों को भरने की अनुमति दे दी थी, लेकिन वर्तमान सरकार से अभी दोबारा से इस पर मंजूरी लेनी होगी और प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से ये प्रस्ताव भेजा गया है सरकार के पास मंजूरी लेने के लिए। जैसे ही अप्रूवल मिलेगा तो TGT कमीशन वाइज भर्तियां भी शुरू हो पाएंगी। चौदह हज़ार दो सौ चौबीस के करीब पद अभी खाली चल रहे हैं और पंद्रह साल बाद जैसा कि हम कह रहे हैं कि आरएनपी रूल्स में संशोधन किया गया है, अब एक समान आरएनपी रूल्स इनके लिए तैयार हुए हैं ताकि कोर्ट में ज़्यादा झगड़े अब इस बात को लेकर ना बढ़ सके।
देखिए, बेरोजगार युवाओं की ओर से एक मेल भेजी गई है जिसमें इन्होंने एक सजेशन देना चाहा है। इनका कहना है कि 2020 में इन्होंने कुछ एक आवेदन किए थे भर्तियों के लिए। उस वक्त कर्मचारी चयन आयोग की ओर से आवेदन मांगे गए थे और इसमें जेबीटी क्लर्क, एसआई, जीओआईटी आदि शामिल है, लेकिन ये भर्ती परीक्षा अभी तक नहीं हो पाई है। और जब ये भर्ती परीक्षा करवाने की बात सरकार के समक्ष करते हैं तो सरकार हवाला देती है कि राज्य चयन आयोग को जिम्मा दे दिया गया है, जो कि नए सिरे से यहाँ पर राज्य चयन आयोग का गठन हुआ है। राज्य चयन आयोग का कहना है कि अभी एजेंसी ही नहीं है भर्ती करवाने के लिए, अभी तक एजेंसी को हायर नहीं किया गया है। तो अब अभ्यर्थियों ने सुझाव ये दिया है कि उन्होंने आवेदन पहले कर दिए थे, इसलिए जरूरी है भर्ती परीक्षाएं करवा दी जाए, भले ही ओएमआर फॉर्मेट से इन भर्तियों को करवाया जाए। जरूरी नहीं है कि सीबीटी प्रणाली ही लागू करनी है। सीबीटी प्रणाली लागू करने के लिए सरकार के पास अभी इतना इंफ्रास्ट्रक्चर भी नहीं है। और इन्होंने उदाहरण के तौर पर बात यह कही है कि मान लीजिए पटवारी की भर्ती करवानी होगी तो चार से पांच लाख के करीब भी उसके लिए आवेदन आते हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने के कारण सात महीने का समय भी इसमें लग जाएगा। इसलिए जरूरी है पुराने फॉर्मेट के हिसाब से ही भर्ती परीक्षा करवाई जाए। और अगर सीबीटी प्रणाली लागू करनी भी है जल्द से जल्द तो उसके लिए टेंडर प्रक्रिया तो कम से कम होनी चाहिए। हालांकि टेंडर प्रक्रिया करवाई गई थी और ये हम आपको बता दें कि दो कंपनियों ने इसमें अपनी प्रेजेंस भी शो की थी, दो कंपनियों की ओर से इसमें आवेदन किया गया था, लेकिन नियमों के तहत बात नहीं बनी। उसके बाद चर्चा ये भी थी कि जो टाटा कंसल्टेंसी सर्विस एजेंसी है उसे ही जिम्मा दे दिया जाए आगे भी भर्ती परीक्षा करवाने का। दरअसल ये जो टाटा कंसल्टेंसी एजेंसी है, क्योंकि भारत सरकार की एजेंसी है और इसने ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट की भर्ती परीक्षा करवाई थी ऑनलाइन मोड पर। एक तरह से नए प्रयोग के तौर पर ये भर्ती परीक्षा ऑपरेशन थिएटर असिस्टेंट की करवाई गई थी, लेकिन अभी तक इसका भी रिजल्ट घोषित नहीं हो पाया है। तो इनका ये कहना है कि सीबीटी प्रणाली सिस्टम से भी यहाँ रिजल्ट जल्दी घोषित नहीं हो पा रहा है, तो पुराना फॉर्मेट ही लागू कर दिया जाए। लोक सेवा आयोग भी तो भर्ती परीक्षाएं करवाता है, वहां तो अभी तक धांधली नहीं हो पाई, तो यहाँ भी नियमों को फॉलो करते हुए पूरी सावधानी बरती जा सकती है। लेकिन अभ्यर्थी अब और ज्यादा इंतजार नहीं करेंगे। मेल के जरिए इन्होंने सुझाव दिया है कि सीबीटी प्रणाली को अभी फिलहाल साइड में रख के ये ओएमआर सिस्टम ही लागू कर दिया जाए, क्योंकि इनकी उम्र बीत रही है, ऐसे में कई तरह की परेशानियों से भी इन्हें मुखातिब होना पड़ रहा है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है अभी सरकार के पास कि ये सीबीटी मोड पर यहाँ पर परीक्षा करवाई जाए, और उससे पहले भर्ती एजेंसी हायर नहीं हो पाई है। और पहले जिस भर्ती एजेंसी को जिम्मा दिया भी गया प्रयोग के आधार पर, उसमें भी रिजल्ट घोषित नहीं हो पाया है। उसमें कंपनी की ओर से कुछ और तर्क दिया जा रहा है, सरकार की ओर से कुछ और तर्क दिया जा रहा है रिजल्ट ना घोषित करने पर। तो ये बहुत सारे पहलू हैं, अभ्यर्थी परेशान है, लेकिन अब इन्होंने भी अपना सजेशन देना शुरू कर दिया है।
पेपर लीक मामले में नई एफआईआर दर्ज हुई है। ये पोस्ट कोड 822 है। 40 के करीब इसमें पद भरे जाने थे। 19,416 अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा के कॉल लेटर इसमें जारी किए गए थे। दो गिरफ्तारियां इसमें हुई हैं। विजिलेंस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है और अदालत में भी पेश किया है। अदालत ने 20 अगस्त तक पुलिस रिमांड के लिए इन दोनों आरोपियों को भेज दिया है। ये दोनों आरोपी देखिए, एक इसमें हमीरपुर से है तो दूसरा ऊना से है। एक ढाबा संचालक सोहन लाल है तो दूसरा आरोपी भोरंज निवासी अमित रावत बताया जा रहा है। फिलहाल इन्हें रिमांड में ले लिया है। ये जो इसमें ढाबा संचालक है, ये पहले भी कुछ एक पोस्ट कोड्स में सामने आया है धांधली करने के लिए। और अब एक तरह से पोस्ट कोड 822 में भी ये पुष्टि हो गई है कि इसमें भी परीक्षा यानी कि पेपर एक तरह से लीक हुआ था। अब ये पुष्टि होने के बाद फिर से यहाँ जांच बिठाई गई है और विजिलेंस ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। हालांकि देखिए, अभ्यर्थी काफ़ी ज़्यादा थे, 19,416 अभ्यर्थियों को लिखित परीक्षा के बाद इसमें कॉल लेटर जारी किए गए थे। कॉन्ट्रैक्ट से रेगुलर होने वाला मामला भी लटक गया है। काफ़ी ज़्यादा इंतज़ार ये कर्मचारी कर रहे हैं। हालांकि देखिए, इससे पहले एक और खबर हमारे पास आई है, ये मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू से जुड़ी है और आज ये क्योंकि हमीरपुर में थे, प्राइमरी शिक्षकों को इनकी ओर से कुछ एक टैबलेट्स वितरित किए गए हैं। डिजिटलाइजेशन की ओर अब सरकार बढ़ रही है। प्रयास ये हो रहा है कि पूरी तरह से ऑनलाइन सिस्टम अब सरकारी स्कूलों में भी किया जाए, डिजिटल मोड पर वहाँ पर पढ़ाई हो सके, गुणवत्ता इससे कहीं ना कहीं अब स्टडीज़ में आ पाएंगी। तो इसी वजह से सभी प्राइमरी शिक्षकों को ये टैबलेट वितरित किए जाएंगे। तकरीबन इनकी संख्या है सत्रह हज़ार पाँच सौ दस के करीब। ये प्राइमरी टीचर्स हैं। ये पहले अनाउंसमेंट हो गई थी, लेकिन शुरुआत इसकी हमीरपुर से हो गई है। वहाँ के प्राइमरी शिक्षकों को अपने हाथों से टैबलेट दिए गए हैं मुख्यमंत्री की ओर से। और ये भी मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कहा है कि अब डिजिटलाइजेशन की ओर राज्य सरकार बढ़ने वाली है। जो बच्चे हैं उन्हें फुली इसमें ट्रेंड किया जाएगा, एक तरह से टेक्निकली उन्हें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग बनाया जाएगा। ये प्रयास अब राज्य सरकार की ओर से होने वाले हैं। तो अब आना चाहेंगे अगली खबर पर, जो कि हम उन कर्मचारियों से जुड़ी लेकर आए थे जो मांग उठा रहे हैं कि जैसे वर्ष में पहले दो बार मौका दिया जाता था कॉन्ट्रैक्ट से रेगुलर होने का, वैसे ही आगे भी व्यवस्था बनाई जाए। दरअसल अभी जो 31 मार्च को कर्मचारी रेगुलर हुए थे उन्हें भी दो से तीन महीने का इंतज़ार करना पड़ा है रेगुलर होने के लिए। खैर उसमें रीज़न कुछ और रहे क्योंकि बीच में कोड ऑफ कंडक्ट भी लग गया था। लेकिन अब इन कर्मचारियों का कहना है कि जो कुछ एक कर्मचारी सितंबर में अपना कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पूरा करने वाले हैं उनकी संख्या तीन हज़ार के करीब है और ऐसे में एक साल इन्हें और रुकना होगा, एक पूरे साल का इन्हें और इंतज़ार करना होगा अगर ये व्यवस्था वैसी ही रहती है जैसे वर्तमान में की गई है। अब साल में एक ही बार कॉन्ट्रैक्ट पीरियड ख़त्म करने के बाद रेगुलर कर्मचारी क्योंकि हो सकते हैं और उसके लिए मार्च का महीना ही रखा गया है। तो इसी बात का ऐतराज़ इनकी ओर से जताया जा रहा है। इनका कहना है जो पहले दो बारी वाली व्यवस्था थी उसे आगे भी कंटिन्यू रखा जाए। अगर ऐसा नहीं होता है तो दो साल के बजाय इनका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड तो तीन साल का हो जाएगा, जबकि अब दो साल का ये कॉन्ट्रैक्ट पीरियड कर दिया गया है। फैसला सरकार ने दो साल का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड रखने का ही किया है।
लेकिन अगर ये सितंबर में रेगुलर नहीं होते हैं, अगली बारी का इन्हें इंतज़ार करना पड़ता है मार्च तक का, तो वैसे ही इनका एक साल और लग जाएगा। इससे फाइनेंशियली भी इन्हें लॉस होगा और सीनियरिटी वाइज भी इन्हें काफ़ी ज़्यादा लॉस होने वाला है और आगे चल के सीनियर जूनियर वाले झगड़े भी इस वजह से बढ़ सकते हैं। अब देखिए, सबसे पहले आठ साल का कॉन्ट्रैक्ट पीरियड होता था, फिर छः का किया गया, फिर पाँच का, फिर तीन का, अब दो का कर दिया गया है। वैसे ही ये सीनियरिटी वाले झगड़े काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। आने वाले समय में कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को लेकर अगर कोई और डिसीजन ले लिया जाता है रिड्यूस करने पर भी, तो वो भी इनके लिए एक बड़ी समस्या हो जाएगी। और विशेष तौर से इस फैसले के बाद, जो कि साल भर में अब एक ही बार कॉन्ट्रैक्ट से रेगुलर करने की बात कर्मचारियों को हो रही है। फिलहाल ये मांग तो उठा रहे हैं काफ़ी समय से, लेकिन इस पर हलचल होती हुई कोई नज़र नहीं आ रही है। और मुख्यमंत्री का कहना है कि एक बार डिसीजन ले लिया गया है, अब इस पर यू टर्न लेना काफ़ी मुश्किल है, यानी कि संभावनाएं हमें काफ़ी ज़्यादा कम नज़र आ रही है। NTT भर्ती में एक दफ़ा फिर देखिए पेज फंस गया है। प्रारंभिक शिक्षा विभाग की ओर से फिर से एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तैयार किया जा रहा है। अब देखिए, ये मैटर पहले भी कई दफ़ा इसी तरह से फंसा है, हालांकि अब कैबिनेट से अप्रूवल मिल गई थी। छः हज़ार दो सौ सतानवे सरकारी स्कूलों में ये प्री नर्सरी टीचर्स की भर्ती होने वाली है और ये early childhood care and education की भर्ती होने जा रही है। आउटसोर्स आधार पर होगी। स्टेट इलेक्ट्रॉनिक डेवलपमेंट कॉरपोरेशन को जिम्मा दिया गया है मैन पावर उपलब्ध करवाने के लिए। और ये सभी मापदंड तय करने के बाद ये बात सामने आई है कि प्रारंभिक शिक्षा विभाग एक दफा फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तय करने में जुट गया है। नए सिरे से ड्राफ्ट बनेगा, फिर से कैबिनेट में रखा जाएगा, फिर से अप्रूवल मिलेगी और उसके बाद आगे की स्थिति स्पष्ट हो पाएगी। हालांकि अभी तक के मुताबिक आंगनबाड़ी वर्कर्स को भी इसमें प्रायोरिटी दी जा रही थी, तीस फीसदी कोटा देने की बात हुई थी, लेकिन ये आंगनबाड़ी वर्कर्स के लिए फायदे का सौदा तो नहीं होने वाला है, क्योंकि दस हज़ार महज इसमें वेतन है और एजेंसी के थ्रू जब यहाँ ये स्टाफ रखा जाएगा तो कमीशन एजेंसी की भी बनेगी। इस हिसाब से दस हज़ार भी पूरा नहीं मिलने वाला है उन टीचर्स को जो कि प्री प्राइमरी कक्षाओं को पढ़ाने के लिए रखे जाएंगे। तो फिलहाल अभी क्या कुछ होता है ये हमें देखना होगा, लेकिन बड़ी जानकारी यही है कि दोबारा नए सिरे से ड्राफ्ट तैयार हो रहा है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एक बार फिर से अलग तरीके से इसमें तय किया जाएगा। और ये बात भी स्पष्ट तौर पर रख दी गई है कि दो साल का डिप्लोमा जिन महिलाओं के पास है उन्हें ही इसमें भागीदारी दिखाने का मौका मिलेगा, यानी कि वही महिलाएं इसके लिए आवेदन कर सकती हैं। एनसीटीई के नॉर्म्स को इसमें फुलफिल किया जाएगा, एनसीटीई के गाइडलाइंस की कोई भी अनदेखी नहीं होगी। ये शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर पहले भी कई दफा क्लियर कर चुके हैं। अब देखिए, उस ट्रांसफर पॉलिसी पर आना चाहेंगे जिसमें संशोधन किया गया है। दरअसल ये कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को लेकर ट्रांसफर पॉलिसी में संशोधन हुआ है और कार्मिक विभाग के प्रधान सचिव की ओर से सभी प्रशासनिक सचिवों को, विभाग अध्यक्षों को और जिलाधीशों को भी इस तरह के आदेश जारी हो चुके हैं। मान लीजिए एक कर्मचारी अभी अपना कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पूरा कर रहा है या एक साल का ही या डेढ़ साल का उसका कॉन्ट्रैक्ट पीरियड हुआ है, उसके बाद वो चाहता है कि किसी दूसरे जिला में उसकी ट्रांसफ़र हो जाए तो ये संभव नहीं हो पाएगा। अगर वो ट्रांसफ़र किसी भी हाल में चाहता है तो ऐसे में पिछला पीरियड उसका कॉन्ट्रैक्ट का काउंट नहीं होगा। यानी कि नई जगह पर जब वो जाएगा तो नए सिरे से उसकी अपॉइंटमेंट मानी जाएगी और सीनियरिटी लिस्ट में भी उसका नाम नीचे कर दिया जाएगा। अब कुल मिलाकर सीधे से शब्दों में अगर हम बात कहें तो एक ही स्थान पर आपको अपना कॉन्ट्रैक्ट पीरियड पूरा करना होगा, बीच में ट्रांसफ़र नहीं हो सकती है। ये सरकार की ओर से बड़ा फैसला ले लिया गया है। कारण इसमें सरकार की ओर से ये बताया जा रहा है कि 2013 में राज्य सरकार की ओर से जो तबादला सिद्धांत बनाए गए थे, उनका तो कोई फॉलोअप हो ही नहीं रहा है। उन पर कोई भी गौर नहीं किया जा रहा है। ऐसे में पिछली सरकार ने 2022 में तबादला सिद्धांतों को छेड़ा था, एक तरह से संशोधन इसमें कर दिया था, जिस वजह से ज़रूरी नियमों को दरकिनार किया गया है। और ज़रूरी नियमों को अब दरकिनार ना किया जाए, इस बात का ध्यान आने वाले समय में रखा जाएगा। 2013 में जो नियम तैयार किए गए थे ट्रांसफ़र पॉलिसी में, उसमें साफ शब्दों में ये कहा गया है कि कॉन्ट्रैक्ट पीरियड एक ही जगह पर अपना पूरा करना होगा। कॉन्ट्रैक्ट पीरियड के दौरान ट्रांसफ़र नहीं हो सकती है और अगर करनी है किसी भी हालात में तो फिर उसके लिए आपका पिछला पीरियड काउंट नहीं होगा। फिर चाहे आपके दो साल ही वहाँ पर पूरे क्यों ना होने लगे हो, कुछ महीने ही दो साल पूरे होने में रह गए हों, उसके बावजूद भी आपका पिछला पीरियड पूरी तरह से यहाँ रिड्यूस कर दिया जाएगा, एक तरह से उसे काउंट नहीं किया जाएगा। ये अब नई व्यवस्था यहाँ पर बना दी गई है और 2016 से लेकर 2022 के बीच जितने भी नियमों में बदलाव हुआ है उन्हें पिछले नियमों के साथ रिलेट किया जा रहा है और उसी हिसाब से अगली व्यवस्था बनाई जा रही है। तो ये बड़ा फैसला हम सरकार का कहना चाहेंगे उन कर्मचारियों के लिए जो ये सपना देख रहे थे कि इन बिटवीन कॉन्ट्रैक्ट पीरियड ही वो अपनी ट्रांसफ़र दूसरी डिस्ट्रिक्ट में करवा लेंगे। तो एक तरह से ये संशोधन हुआ है और ये विशेष तौर से कॉन्ट्रैक्ट को लेकर ही बड़ी जानकारी हम कहना चाहेंगे, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट पीरियड को लेकर ही ट्रांसफ़र पॉलिसी में ये नई बात यहाँ पर स्पष्ट की गई है। कार्मिक विभाग के प्रधान सचिव ने ये सभी विभाग अध्यक्षों को, जिलाधीशों को, प्रशासनिक सचिवों को आगे से आगे आदेश।